बरसात के समय में बैक्टीरिया का खतरा बढ़ जाता है, खासकर ई कोलाई नामक बैक्टीरिया ग्राउंड के समीप उगने वाले पौधों पे ज्यादा होते हैं। तो ऐसे में आप सलाद जिसे कच्चा खाते हैं और कुछ ऐसे भी सलाद और सब्जी जिसको आप हाथों से रगड़कर साफ नहीं कर सकते हैं उनकी बनावट के कारण, जैसे करेला, ब्रोकली, पालक पत्ता इत्यादि, इन्हें भी आप कैसे सेफली कच्चा खा सकते हैं बिना बैक्टीरिया के बरसात के दिनों में भी। नमस्कार, मेरा नाम विनीत सिंह है और EATNESS FITNESS के आज के वीडियो में हम जानेंगे कि कैसे बरसात के दिनों में भी साग और सब्जी को बिना बैक्टीरिया के कच्चा खाया जा सकता है। साथ में जानेंगे कि balenching क्या होता है, विनेगर और बेकिंग सोडा का यूज क्यों और कैसे होता है सब्जी को डिसइंफेक्ट करने के लिए। आप सलाद अक्सर सिर्फ पानी से धोकर कच्चा खाते हैं, ऐसे में उस पे लगी मिट्टी और दूसरी गंदगी तो साफ हो जाती है, लेकिन बैक्टीरिया साफ नहीं होते हैं। आप इसे किसी डिटर्जेंट से भी धो नहीं सकते हैं। नॉर्मल पानी से आप सिर्फ उन्हीं सब्जियों को धो सकते हैं जिनका सरफेस प्लेन और स्मूथ होता है, जिसे आप हाथ से रगड़ कर धो सकते हैं, जैसे खीरा, गाजर, मूली इत्यादि। लेकिन करेला, क्रूसीफरस ग्रुप के सभी सब्जी जैसे कॉलीफ्लावर, ब्रोकली, ऐसे और सभी सब्जी जिनका सरफेस प्लेन नहीं होता है, इनको साफ करना मुश्किल होता है। ऐसे ही लीफी वेज जैसे पालक पत्ता, पत्ता गोभी और भी अदर लेट्यूस जिन्हें आप कच्चा सलाद में खाते हैं, इनके पौधे जमीन से सटे हुए होते हैं, जिनके कारण इन पे बहुत धूल मिट्टी के साथ काफी कीड़े और बैक्टीरिया भी होते हैं। इन सभी सलाद वाले आइटम्स को डिसइंफेक्ट करने के लिए जो पहला तरीका है उसे balenching कहते हैं। इसमें पानी में थोड़ा नमक मिलाकर हाई टेम्परेचर पे गर्म किया जाता है। जब पानी उबलने लगे तो पहले से नॉर्मल पानी से धुले हुए lettuce या करेला, ब्रोकली इत्यादि सब्जी आइटम्स को गर्म पानी में डालकर निकाल लें। लीफी आइटम्स को जल्दी निकाल लें और हार्ड सरफेस जैसे करेला, ब्रोकली, पत्ता गोभी जैसे सब्जी को एक या दो मिनट तक पानी में रखकर निकाल सकते हैं। 100 डिग्री सेल्सियस के उबलते पानी में डिप करके भी निकाल देने से कोई बैक्टीरिया नहीं बचता है। फिर तुरंत इसको बर्फ मिले हुए कोल्ड वाटर में रखें थोड़ी देर के लिए, जिसे shocking भी कहते हैं। इससे इसका क्रिस्प और टेक्सचर बना रहता है। लेकिन कई बार ऐसा भी हो सकता है कि आप पानी गर्म नहीं कर पा रहे हो या बर्फ नहीं है balenching के लिए, या जल्दी में आपको खाना सर्व करना है सलाद के साथ, तो ऐसे में विनेगर का यूज किया जा सकता है। विनेगर में एसिटिक एसिड होता है जिसका पीएच वैल्यू लगभग दो से तीन के बीच में होता है। यही वैल्यू नींबू का भी होता है। नींबू का रस कभी मिट्टी पे डालकर देखना, ऐसा लगेगा वहां की मिट्टी उबलने लगी।
विनेगर का एसिड नींबू के एसिड से भी स्ट्रांग होता है। पुराने समय में अचार या कोई भी खाने का सामान ज्यादा दिनों तक सुरक्षित रखने के लिए विनेगर मिलाया जाता था, उसे सड़ने से बचाने के लिए। आप सब्जी या कोई भी लेट्यूस को नॉर्मल पानी में अच्छी तरह से धो लें। फिर नॉर्मल पानी में थोड़ा सा विनेगर मिला के, वैसे सिक्स और एक का रेशियो रखने पे काफी अच्छा रहता है इनका। फिर पहले से साफ किए हुए सलाद पे स्प्रिंकल या छिड़काव करें, बाद में उसे फिर पानी से धो सकते हैं अगर आपको विनेगर का टेस्ट अच्छा नहीं लगता है, या इसे विनेगर के साथ भी खा सकते हैं, ये फायदेमंद होता है। अगर ऊपर बताए गए दोनों तरीके अपनाने में असमर्थ हैं आप, तो बेकिंग सोडा का भी यूज कर सकते हैं पानी में मिलाकर। बेकिंग सोडा को पानी में मिला करके और सलाद या लीफी वेज उसमें आप डिप करके धो सकते हैं और निकाल सकते हैं। ये बैक्टीरिया को डिसइंफेक्ट कर सकता है। बरसात का समय है, ऐसे में इन चीजों का ध्यान रखें। अगर ये कंटेंट पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। मैं ऐसा कंटेंट लाता रहूंगा।